DPF Manual Regeneration बड़ा दोस्त OBD2 DPF को स्वयम को Regeneration करने की आवश्यक्ता है ये DPF Regeneration स्विच है Regeneration की समस्याई शहर आधारित Stop Stop Driving Shelly के कारण हो सकती है अन्य संभावित कारणों में गलत तेल का प्रकार अधूरा देहन और निम्न इंदन स्तर्शामिल है ये DPF Warning Lamp है वहन चलाते समय यदि DPF Warning Lamp चमक रहा है तो इसका मतलब है कि Manual Switch Regeneration करना होगा वहन को खुली जगह पर पाक करें इंजन को गर्म करने के लिए तीन से पांच मिनट तक एक्सिलरेटर पैडल दबाएं झाल की देती है झाल को गर्म करने कई बधियRO करें हुआ相 जची जगड़कर है इंजन को गर्म करने के बाद DPF स्विच को 5 सेकंड के लिए दबाए और छोड़ दे पांच सेकंड रुखें इंजन आर्पीम दो हजार तक बढ़ जाएगा इस प्रक्रिया के दोरान एक्सिलरेटर पैडल, ब्रेक पैडल, क्लच पैडल को ना दबाए रिजेनरेशन पूरा होने के बाद DPF लैंप बंध हो जाएगा और इंजन आर्पीम आईडल हो जाएगा याह दिखाता है कि मेनियल रिजेनरेशन पूरा हो गया है